Good morning friends, skill YouTube channel में आपकी स्वागत है। मैं आपका दोस्त वशिष्ठ हाजरा। दोस्तों, हम लोग metal and non metal alloys chapter का MCQ कर रहे हैं और जैसे मैंने तय किया हूँ कि आप लोगों को मैं सारे MCQ करा दूंगा, fitter, turner, machinist, welder, sheet metal worker, carpenter, MMV, diesel mechanic, जितने सारे मैकेनिकल ट्रेड है, ये सारे मैकेनिकल ट्रेड का मोस्टली जो चैप्टर है उस चैप्टर का सारे MCQs मैं आपको कवर करवा दूंगा। आप मेरे साथ जुड़े रहिए। आप अगर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और प्ले प्लेलिस्ट में जाके जो आपकी ट्रेड की जो टॉपिक है उसका जो MCQs है, फिल इन द ब्लैंक्स है, उसको आप लोग देख लो, देखते रहो तो एक अच्छा चीज़ होगा। ठीक है, चलिए शुरू शुरू करते हैं। निम्न में से किस धातु का प्रयोग कर उच्च गुणवत्ता का बिजली का तार बनाए जाते हैं? उच्च गुणवत्ता युक्त बिजली का तार बनाने के लिए हम लोग कॉपर की इस्तेमाल करते हैं। देखो यहाँ पे दो ऑप्शन ए और सी तार बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, बट एल्यूमिनियम की तार के अपेक्षा कॉपर की तार बिजली लेके जाने के लिए अच्छा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस धातु का प्रयोग करके रिले आदि में बिजली कंडक्टर बनाने का प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर। ठीक है, जो सिल्वर होता है ये बिजली का सबसे ज़्यादा सुचालक मटेरियल है। ठीक है, तो हम लोग सिल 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 सिल्वर के तार इसलिए नहीं बनाते हैं क्योंकि ये बहुत कॉस्टली हो जाता है, बट जहाँ पे कहते कौन कंडक्टर वगैरह रिले वगैरह बनेगा वहाँ पे सिल्वर इस्तेमाल करना इजी रहेगा। ये सबसे अच्छा कंडक्टर है, तो यहाँ पे हीट जनरेट बिल्कुल नहीं होगा। तब से अगर मोस्ट इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टर जो है वो सिल्वर होता है। ठीक है, ये आपकी जानने योग्य बात है। निम्न में से कौन लोहा अयस्क को साफ करने के लिए विधि है? मतलब लोहा का जो ओर है, ठीक है, जो ना आयरन ओर है उसको साफ करने के लिए कौन सा विधि इस्तेमाल होता है? हाँ, भारात्मक पृथकीकरण, दबाव पृथकीकरण, चुंबकीय पृथकीकरण। ठीक है, आप लोग इस चैप्टर को पढ़ लीजिएगा।
अच्छे से। यहाँ पे क्या होता है, जो भारत पृथ्वीकरण है, ठीक है, इसमें वो, वो जो पत्थर मैग्नेटाइट, हेम, हेमाटाइट, सीडराइट, लिडबराइट जो पत्थर है उसको पहले कट्स किया जाता है, उसको चूर्ण बनाया जाता है, फिर उसको नीचे की ओर ढालते हैं, ठीक है। फिर जो है जो भारी कण है, मतलब लोहे वाला कण है, वो नीचे आ जाता है और बाकी उड़ के चला जाता है, इससे पृथक हो जाता है। हम लोग साइड में फैन चला दे सकते हैं। चुंबकीय पृथकीकरण एक है कि मैग्नेट बेल्ट के ऊपर से, मैग्नेटाइज्ड बेल्ट के ऊपर से इसको लेके जाया जाएगा और जो चुंबक से लोहा आकर्षित होता है वो एक साइड हो जाएगा, बाकी कण अलग साइड हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से है, तो देख लीजिएगा। देखो यहाँ से भी क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से स्टेनलेस स्टील का मुख्य एलोइंग तत्व क्या है? स्टेनलेस स्टील में क्या मतलब इसमें क्या क्या मिला के स्टेनलेस स्टील बनता है? तो लोहे के साथ हम लोग क्रोमियम और निकेल को मिलाते हैं तो स्टेनलेस स्टील बनता है। यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से किस धातुओं का एलॉय मंजू धातु होता है? तो कॉपर एंड जिंक जो है उसको मंजू धातु कहते हैं। निम्न में से किन धातुओं का मिश्रण मोनेल धातु बनता है? मोनेल मेटल जो बनता है ये निकेल तथा कॉपर, ये बिल्कुल सीधा सीधा याद करने वाला चीज़ है। जो नॉन फेरस मेटल है, ठीक है, यहाँ पे ज़्यादा कुछ समझने वाला नहीं है। ये जो छोटा छोटा तत्व है वो उसको बाई हार्ट करना पड़ेगा, उसको मेमोराइज करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, साधारणतः आयतन आयरन ओर में कितना प्रतिशत लोहे कण पाए जाते हैं? जनरली आयरन ओर में 40 से 65 परसेंट लोहे कण पाया जाता है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग जनरल, ठीक है, ये 40 से 65 ऑप्शन ही सबसे बेस्ट है चारों ऑप्शनों में। जनरली 70 परसेंट से ऊपर पाया जाता है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट भी नहीं पाया जाता है और 30 से 35 इतना कम भी नहीं। तो जो ऑप्शन दिया है उसमें से ए ऑप्शन सही होगा। हाइट मेटल एलॉय किसको बोलते हैं? कॉपर, लेड, टीन तथा एंटीमोनी को हाइट मेटल एलॉय और व्हाइट मेटल एलॉय बोलता है। निम्न में से हाई स्पीड स्टील का मुख्य मिश्रण क्या होता है? हाँ ठीक है, हाँ, हाई स्पीड स्टील में सबसे ज़्यादा क्या होता है? पिछले वीडियो में मैं आपको बताया था कि ये हाई स्पीड स्टील से क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो इसमें 14 टू 18 परसेंट टंगस्टन होता है। इसको 1441 या 1841 स्टील भी बोलते हैं। 14 परसेंट या 18 percent tungsten, 4 percent chromium and 1 percent vanadium एवं एक परसेंट के आसपास कार्बन होता है हाई स्पीड स्टील में। और हाई स्पीड स्टील भी बहुत प्रकार के होते हैं, cobalt base high speed steel, molybdenum bell based high speed steel बहुत प्रकार के होते हैं। तो ये कोई अच्छे किताब से इसके ऊपर आप थोड़ा सा पढ़ाई कर लीजिएगा, ठीक है। और बाकी मैं आगे समय मिलेगा तो हाई स्पीड स्टील के ऊपर एक वीडियो भी आपको बना के दे देंगे। निम्न में से किस कारण से कास्ट आयरन का उपाय उपयोग मशीन का बेड बनाने के लिए किया जाता है? मशीन का बेड बनाने के लिए जो कास्ट आयरन इस्तेमाल होता है उसका मुख्य कारण क्या है कि कास्ट आयरन जो है अधिक कंप्रेसिव लोड को सहन कर लेता है, ठीक है। तो कास्ट आयरन में और भी सारा गुण होता है, इसका सेल्फ लुब्रिकेटिंग प्रॉपर्टी होता है, इसका फ्लूइडिटी बहुत अच्छा होता है, ये सबसे चीप मटेरियल है, सबसे सस्ता है। बट जो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे सबसे सही जो ऑप्शन है ये अधिक कंप्रेसिव लोड को सहन कर लेता है। निम्न में से टीन का संबंध में सही कथन है। टीन के संबंध में कौन सा कथन सही है? टीन सोल्डर की एलॉय धातु है, option number C. Next question, high speed tool steel में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? देखो ये भी मैं आपको पहले से डिस्कस कर दिया है। ये होता है 0.75 से लेके 1 परसेंट। वन परसेंट से ज़्यादा अगर हम कार्बन हाई स्पीड स्टील में डाल देंगे तो क्या होगा कि हाई स्पीड स्टील इतना ब्रिटल हो जाएगा तो ठीक है, उससे हम लोग और कुछ मेटल को काट ही नहीं पाएंगे। मशीन में लगाएगा और फटाक से उसका जो टीप है वो टूट जाएगा, ठीक है, कटिंग पॉइंट। नेक्स्ट है ये, ठीक है, एच एस एस स्टील में किस अनुपात में मुख्य एलॉय तत्व होता है? मुख्य एलॉय तत्व होता है, मैंने पहले ही बता दिया। देखो हाँ, हाई स्पीड स्टील बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपको कई सवाल देखने को मिलता है और आपको अगर किस्मत अच्छा है हाई स्पीड स्टील से ही आपको एक दो तीन सवालें आ जाएगा। तो इसको एकदम याद कर लो, एटीन परसेंट टंगस्टन होता है, four percent chromium and one percent vanadium. इसको एटीन फोर वन स्टील भी बोला जाता है।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस यौगिक में सबसे कम कार्बन की मात्रा होती है? तो सबसे प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन जो है ये है रॉट आयरन। रॉट आयरन को सबसे शुद्ध लोहा बोला जाता है। रॉट आयरन में इम्प्यूरिटीज और कार्बन सबसे कम होता है। सबसे कम शुद्ध लोहा जो होता है वो है पिग आयरन। पिग आयरन में फोर, फोर से फाइव परसेंट कार्बन रहता है और उसके साथ सिलिकॉन, सल्फर, मैंगनीज, मैग्नीशियम भी रहता है। उसको अगर हम, हम पिग आयरन तो ब्लास्ट फर्नेस में बनता है। पिग आयरन को लेके अगर हम क्यूपुला फर्नेस में डालते हैं तो वहाँ से कास्ट आयरन प्राप्त होता है। कास्ट आयरन में कार्बन की मात्रा होता है टू से फोर परसेंट। कास्ट आयरन को लेके अगर हम माने एक बिस्मार्क कन्वर्टर एलडी प्रोसेस में डालते हैं तो वहाँ से कार्बन स्टील पैदा होता है, ठीक है। तो कार, कार्बन स्टील को फिर से रीमेल्टिंग करके पाडलिंग फर्नेस में अगर शुद्ध करते हैं तो वहाँ से रॉट आयरन बनते हैं। तो रॉट आयरन जो है सबसे शुद्ध किस्म की लोहा और इसमें कार्बन की मात्रा सबसे कम। मैं आशा करता हूँ कि मैं आपको अच्छे से समझ पाया हूँ और अगर आपको कोई ज़रूरत होगा, कोई भी बातें हो तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयरिंग कर सकते हैं, आपसे मैं बात कर सकता हूँ या आपका जो क्वेरीज है, आपकी जो ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग मैं एक वीडियो बना सकता हूँ, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करो, ठीक है, आपने ज़िंदगी बनाओ, ठीक है। तो स्टे होम स्टे गुड।